Hello students, this is Prachi, welcome to our channel. आज हम स्टार्ट करेंगे एक्सरसाइज 5.2 की introduction, that is introduction to N and A N. अभी तक अगर आप लोगों ने फिफ्थ चैप्टर की इंट्रोडक्शन नहीं पढ़ी है, जिसके अंदर मैंने आपको बताया है कि फर्स्ट टर्म क्या होती है, कॉमन डिफरेंस क्या होता है, रेंडमली हम कोई भी टर्म कैसे फाइंड आउट कर सकते हैं, तो एक बार ज़रूर उस वीडियो को देखें जिसका लिंक आपको आई बटन पर मिल जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, क्या होता है एन और क्या होता है ए एन। तो बच्चों को सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम रहती है कि अगर कोई आपको स्टेटमेंट दे दी जाती है, आपको नहीं समझ में आता कि ये आपको एन दिया हुआ है या ए एन दिया हुआ है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसको। मान लीजिए हम कोई भी एक टर्म, हम कोई भी एक ap मान रहे हैं, जैसे कि ये मैंने एक ap मान लिया। कितनी टर्म्स का ap है? ये फर्स्ट टर्म है, second, third, fourth, fifth, six, seventh, eighth, ठीक है। ये मैंने एट टर्म्स का ap मान लिया है, ठीक है। ap क्यों कह रही हूँ मैं? क्योंकि इसके अंदर अगर मैं डिफरेंस चेक करूँ, कोई भी टर्म उठा के डिफरेंस चेक करूँ तो वो क्या आ रहा है, सेम आ रहा है। जैसे कि अगर मैं थर्टीन उठाती हूँ, थर्टीन में से पहले वाली टर्म माइनस करती हूँ, थर्टीन माइनस इलेवन कितना आ रहा है, टू। कोई और रैंडम टर्म उठा लो, सेवन उठा ली, सेवन में से माइनस करा फाइव, वो क्या आ रहा है, टू, वो भी ठीक है। कोई और रैंडम टर्म उठा लो, फिफ्टीन, फिफ्टीन माइनस थर्टीन, ये भी आ रहा है टू। तो यहाँ से मुझे पता चल रहा है कि मैंने ap ही माना है। क्यों? क्योंकि सबका कॉमन डिफरेंस जो है वो क्या है, सेम है। तो चलिए ठीक है, अब क्या है, ये मैंने क्या लिखी है, आठ टर्म्स लिखी हैं। वन, फर्स्ट पोजीशन पे कौन सा पड़ा हुआ है, वन नंबर पड़ा हुआ है। सेकेंड पोजीशन पर थ्री डिजिट पड़ी हुई है, थर्ड पोजीशन पे फाइव डिजिट पड़ी हुई है, राइट। इसका मतलब ये है। अब इसको मैं कैसे लिख सकती हूँ, ए यानी कि फर्स्ट टर्म है मेरे पास वन, फर्स्ट टर्म को ए भी लिख सकते हैं, ए वन भी लिख सकते हैं। सेकेंड टर्म है मेरे पास थ्री, थर्ड टर्म है मेरे पास फाइव, फोर्थ टर्म है मेरे पास सेवन, फिफ्थ टर्म है मेरे पास नाइन, ऐसे ही सिक्स्थ, सेवेंथ एंड एट्थ, ये मैंने लिख ली यहाँ पे टर्म्स। तो अब मैंने आप लोगों को इंट्रोडक्शन में बताया था कि हम इसको कैसे और किस तरह से लिख सकते हैं। अब सेकेंड टर्म में यानी कि मैं फर्स्ट से सेकंड पर जंप कैसे कर रही हूँ, क्या करके कर रही हूँ, इसमें मैंने टू प्लस किया है, ठीक है। ऐसे ही थ्री से फाइव की तरफ जंप मैं कैसे कर रही हूँ, मैं क्या कर रही हूँ, इसमें प्लस टू करा है मैंने, ठीक है। ऐसे ही यहाँ पर मैंने क्या किया है, प्लस टू करा है। यानी कि अगर मैं फर्स्ट टर्म में एक बार डिफरेंस ऐड करती हूँ तो मेरे पास सेकंड टर्म बन जाती है। फर्स्ट टर्म में एक बार डिफरेंस ऐड करती हूँ तो मेरे पास सेकंड टर्म बन जाती है। फर्स्ट क्या है आपके पास वन और डिफरेंस क्या है आपके पास टू।
तो ये आ गया आपके पास थ्री जो है आपके पास ए टू। सिमिलरली फाइव को मैं क्या लिख सकती हूँ, फाइव को मैं इस तरह से लिख सकती हूँ one plus two plus two, ये आ गया मेरे पास फाइव। वन क्या थी मेरे पास, फर्स्ट टर्म, डी क्या था, सॉरी टू क्या है मेरे पास, डी है, टू क्या है मेरे पास, डी है, तो ये क्या हो गया A plus two D that is five, और फाइव क्या है मेरे पास, थर्ड टर्म, ठीक है। तो थर्ड टर्म को मैं क्या लिख सकती हूँ, ए प्लस टू डी लिख सकती हूँ। इस तरह से मैं कोई भी टर्म रैंडमली अगर मैंने एट्थ टर्म भी उठा ली है तो इसका मैं कैसे लिख सकती हूँ, फर्स्ट टर्म उसमें से एक क्या कर दूंगी यहाँ पे, जो अगर मेरे को एट्थ टर्म निकालनी है उसमें से एक कम करके यानी कि सेवन करके इंटू डी करके मैं क्या कर सकती हूँ, रैंडमली कोई भी टर्म निकाल सकती हूँ, ठीक है। आप चेक कर सकते हैं कैसे, ए क्या था आपके पास one plus seven into D कितना आ रहा था आपके पास टू, तो one plus fourteen that is fifteen. तो एट्थ नंबर पे आपकी क्या पड़ी थी, फिफ्टींथ पड़ी हुई थी, तो आ गया मेरे पास फिफ्टींथ, ठीक है। तो हमने एक फॉर्मूला बहुत अच्छे से डिराइव कर लिया। तो अब अगर मैं बात करूं इसी ही रैंडम टर्म की, आगे जाकर मान लो सिक्सटींथ नंबर पे कौन सा नंबर पड़ा होगा, सिक्सटींथ पोजीशन पर कौन सा नंबर पड़ा होगा, ठीक है। अब मैं इस चीज़ की बात कर रही हूँ, तो मुझे क्या निकालना है, ए सिक्सटीन निकालना है, ठीक है। तो A sixteen is equal to क्या लिख सकती हूँ मैं इसको, ए प्लस सिक्सटीन में से एक कम करूँगी दैट इज़ फिफ्टीन इंटू क्या कर दूँगी, डी कर दूँगी, ठीक है। तो वैल्यू पुट करके सॉल्व करते हैं। ए है मेरे पास वन, फिफ्टीन इंटू डी कितना था मेरे पास two, one plus thirty that is thirty one, यानी कि सिक्सटीन्थ पोजीशन पर आपका जो नंबर पड़ा होगा वो क्या पड़ा होगा, थर्टी वन पड़ा होगा। सिमिलरली अब मैं आगे जाके कोई भी रैंडम टर्म ले ली मैंने, कोई भी हो सकती है, यानी कि लेट इट बी एन, यानी कि nth पोजीशन पर कौन सा नंबर पड़ा होगा। जैसे कि मैंने अभी बताया सिक्सटीन्थ पोजीशन पर कौन सा नंबर पड़ा होगा, ऐसी मैं बोल रही हूँ nth पोजीशन पर कौन सा नंबर पड़ा होगा। तो मैं क्या लिख सकती हूँ, A N is equal to, अब जैसे मैंने एट का लिखा, जैसे मैंने सिक्सटीन का लिखा, थ्री का लिखा, ऐसे मैं एन का लिखने की कोशिश कर रही हूँ। ए एन क्या करूँगी, ए लिखना है हमें प्लस, यहाँ क्या था सिक्सटीन था तो एक कम करके लिखा, एट था तो एक कम करके लिखा, थ्री था तो फिर एक कम करके लिखा, अब एन है तो एन है तो एक कम करके लिखूंगी मैं, और साथ में क्या लगाते हैं डी, तो साथ में लगा दिया मैंने डी। दोबारा देखिए सिक्सटीन था तो मैंने उसको लिखा फिफ्टीन, ठीक है, सिक्सटीन्थ निकालनी थी तो मैंने उसको लिखा फिफ्टीन इंटू डी, यानी कि sixteen minus one into D, right. Eight था तो सेवन लिखा, सेवन को क्या लिख सकते हैं, eight minus one into D. ऐसे ही अगर एन आ गया है तो एन को क्या लिख सकते हैं, N minus one into D.
तो ये आ गया आपके पास एक फॉर्मूला। इसका क्या मतलब है, n होता है आपका कि वो कौन सी पोजीशन है, यानी कि नंबर ऑफ टर्म। n हो गया आपका टर्म या नंबर ऑफ टर्म, ठीक है। और ए एन क्या होगा, the number present at that term, the number present at that term. समझ रहे हैं इस चीज़ को कि क्या मतलब है इस चीज़ का। अगर मैं 16 की ही बात करूं, यहाँ पर n है आपका 16 और ए एन क्या आया है आपका 31, यानी कि ये हो गया आपका nth term, यानी कि सिक्सटीन्थ टर्म। और सिक्सटीन्थ टर्म पे पड़ा क्या हुआ है, 31 पड़ा हुआ है, वो हो गया आपका ए सिक्सटीन, यानी कि ए एन, यानी कि एन आप कोई भी आप आगे फाइंड आउट कर सकते हो। तो अगर मैं ऐसे ही आपसे पूछूं कि इसी AP की सिक्स्थ टर्म क्या होगी, सिक्स्थ टर्म, ठीक है, यानी कि सिक्स्थ पोजीशन पर कौन सा नंबर पड़ा हुआ है, यानी कि एन हुआ आपका 6 और उस नंबर पे जो डिजिट पड़ी हुई है, क्या पड़ी हुई है, 11 पड़ी हुई है, तो वो हो गया ए एन, वो हो गया आपका 11, जिसको आप ए सिक्स भी बोल सकते हो। गेटिंग माई पॉइंट? तो एन और ए एन में ये डिफरेंस होता है। इसको हम बोलते हैं nth term. Nth term यानी कि हम रैंडमली कोई भी टर्म आप इसको बोल सकते हो। So this is all about nth term and A N, right? So that's all for this video. Next video में हम कवर करेंगे एक्सरसाइज 5.2 के क्वेश्चंस। Thank you.